दाल तो हम रोज़ ही बनाते हैं, अगर वही दाल अलग तरीके से बनाएं तो खाने में मज़ा ही आ जाए और खाने का स्वाद भी डबल कर देता है। तो आप जब भी दाल बनाएं तो थोड़ा सा अलग-अलग तरीके से बनाएंगे तो खाना बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने ले लिया एक प्रेशर कुकर और मैंने सभी दालों को अच्छे से पहले ही धुल के रख लिया है। तो ये मैंने लिया है चना दाल चार चम्मच और उसके बाद मैंने लिया है दो चम्मच मसूर का दाल। मसूर का दाल थोड़ा कम डालेंगे इसमें, और चना दाल और अरहर दाल बराबर बराबर डालेंगे। चार चम्मच अरहर दाल भी है और चार चम्मच चना दाल भी है और दो चम्मच मसूर का दाल है। और उसके बाद हम हरा मटर ले लेंगे। आप ताज़ा मटर मिले तो बहुत ही बढ़िया है, अगर नहीं है आपके पास ताज़ा मटर तो आप फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं, दो से तीन चम्मच। और उसके बाद एक प्याज ले लें मीडियम साइज़ का, दो टुकड़ों में कट कर लें। इसको बारीक नहीं करना है, टमाटर और प्याज को किसी भी चीज़ को बारीक कट नहीं करना है। तो और एक टमाटर लिया है और उसके बाद दो तीन कलियाँ लहसुन के ले लें, इसमें अदरक नहीं डालूंगी मैं। और दो हरी मिर्च। और उसके बाद आप इसमें डाल दें स्वाद अनुसार नमक और सभी मसाले डाल दें, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर आप कम भी आ, कम भी डाल सकते हैं, अगर तीखा कम खाते हैं तो कम डालें, अगर तीखा एकदम ही नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद जीरा पाउडर और गरम मसाला भी हमने डाल दिया है। और एक चम्मच घी या बटर या तेल कुछ भी डाल सकते हैं। तो एक चम्मच मैंने बटर डाला है और डेढ़ कप पानी डाल के इसको थोड़ा सा स्पून से मिला लेंगे और उसके बाद कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। और इसको एक हाई फ्लेम पे दिलाना है सीटी और दो मी दो से तीन सीटी मीडियम आंच पे दिलाना है। और जब कुकर का स्टीम निकल जाए तब कुकर को खोलना है। स्टीम निकल गया है, अब मैं कुकर को खोल रही हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया दाल बन के तैयार हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और इसको चलाते हुए थोड़ा सा मसलते जाएं, प्याज और टमाटर थोड़ा सा मसल दें। काफ़ी टेस्टी ये दाल बन लगती है, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें हम तड़का लगा लेंगे। तो चलिए मैंने चूल्हे पे कढ़ाई रख दिया है और इसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच घी या बटर या तेल जो आप यूज़ करते हैं वो डालें। और उसके बाद थोड़ा सा जीरा और हींग, हींग से काफ़ी अच्छी खुशबू आती है दाल में। और उसके बाद दो साबुत लाल मिर्च और थोड़ा सा कलर के लिए इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर।
और हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद अब हम इस तड़का तैयार हो गया है। अब हम इसको डाल देते हैं डा, दाल में, सॉरी। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, इसका कलर भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। बहुत ही टेस्टी दाल लगती है ये। आप इस दाल के साथ प्लेन चपाती या प्लेन राइस कुछ भी खा सकते हैं, बिना सब्जी के खा सकते हैं। इतना टेस्टी ये दाल बना था। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।